Hi everyone, it's me Anjali Verma, your educator. और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कौन-कौन से स्टूडेंट्स फेल हो सकते हैं क्लास 10th के बोर्ड एग्जाम्स में, और अगर आपको लगता है कि आपके मार्क्स कम आ गए हैं तब उस केस में हम लोग को क्या-क्या चीज़ें करनी है, ये सब हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो देखो, सबसे पहले तो जो पासिंग मार्क्स हैं हम वो देख लेते हैं। आपको पता है मैक्सिमम आप लोगों के यानी कि क्लास 10th वाले स्टूडेंट्स के जो पेपर हैं वो 80 मार्क्स के थे, है ना। तो यहाँ पर आपको पता है 33% मार्क्स हम लोगों को स्कोर करने पड़ते हैं। तो कितने मार्क्स में हम पास होंगे अगर जो हमारा थ्योरी का एग्जाम हुआ है उसमें 26.4 मार्क्स हमारे आ गए, जो कि CBSE ऑब्वियसली ग्रेस मार्क्स भी देता है। तो अगर आपके 26 नंबर भी आ गए ना तो आप पास कंसिडर करे जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कोई कंपार्टमेंट का एग्जाम नहीं देना पड़ेगा। अगर सारे ही सब्जेक्ट्स में आपके जितने भी टोटल सब्जेक्ट्स थे सारे सब्जेक्ट्स में आपके 26 नंबर आ रखे हैं तो आप पास कंसिडर करे जाओगे। यहाँ पर आपको ना ही कंपार्टमेंट देना पड़ेगा ना ही आप फेल होगे, ठीक है। I hope clear हो गया होगा। अगर आपको लगता है कि आपके मार्क्स बहुत ही कम आए हैं, थोड़े ज़्यादा आने चाहिए थे, तो उस केस में हमें क्या करना है वो भी अभी मैं आप लोग को बताऊंगी। बट उससे पहले हम डिस्कस ये कर लेते हैं कि कौन बच्चे फेल होंगे। सो, अगर आपके 5 सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, उन 5 सब्जेक्ट्स में से किन्हीं भी 2 सब्जेक्ट्स में आप लोग हो चुके हो फेल, ठीक है, मतलब यहाँ पर ये जो 26 मार्क्स थे ये आप लोगों ने अचीव नहीं करे हैं, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर आपके मान लो 20 नंबर हैं, 19 नंबर हैं, तो ऑब्वियसली आप फेल हो, पास तो नहीं हो। बट उस केस में ना आप फेल कंसिडर नहीं करे जाओगे, आपके पास मौका होगा पास होने का। यहाँ पर आप लोग दे सकते हो कंपार्टमेंट का एग्जाम इन दोनों ही सब्जेक्ट्स में, ठीक है। उसके बाद देखो, अगर आप 3 सब्जेक्ट्स में हो जाओ फेल, मतलब तीनों सब्जेक्ट्स में आपके ये जो पासिंग मार्क्स हैं आप स्कोर नहीं कर पाए, या फिर 4 सब्जेक्ट्स में या फिर पांचों सब्जेक्ट्स में ऐसा हुआ कि आप फेल हो गए, तो उस केस में फिर आप पास कंसिडर नहीं करे जाओगे, उस केस में you will be considered fail, ठीक है। तो ये हमारे पास चीज़ें हैं। उसके बाद अब जो भी ऐसे बच्चे हैं जिनके यहाँ पर 2 सब्जेक्ट्स में वो फेल हुए हैं, अब इतने कम मार्क्स थे तो ऑब्वियसली हमें कंपार्टमेंट के एग्जाम में बैठना पड़ेगा। सो ये जो कंपार्टमेंट का एग्जाम है ये जनरली जुलाई से अगस्त के बीच में ही कंडक्ट कराया जाता है। यहाँ पर अगर आप पासिंग मार्क्स स्कोर कर जाते हो तो आप हो जाओगे पास। बट मान लो यहाँ पर जो कंपार्टमेंट एग्जाम आप लोगों ने दिया उसमें भी आप पास नहीं हो पाए, उसमें भी जो पासिंग मार्क्स थे वो आप स्कोर नहीं कर पाए, तो उस केस में क्या, उस केस में आपको फिर से मौका मिलता है, ठीक है। ऐसे 3 मौके आपको टोटल मिलते हैं। अगर आप इन तीनों मौकों में भी फेल हो गए तो उस केस में क्या होगा, उस केस में आपको कंप्लीटली रीअपियर करना पड़ेगा, ठीक है जी।
I hope ये चीज़ आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। चलो अब उसके बाद ऐसे बच्चे जिनको लगता है उनके मार्क्स काफ़ी कम आए हैं, थोड़े ज़्यादा आने चाहिए थे, सो वो रीवैल्यूएशन करवा सकते हैं, ठीक है। तीन स्टेप्स में होता है ये। सबसे पहला स्टेप है रीटोटलिंग, ठीक है। अब देखो ये जो स्टेप्स है ना ये ऑर्डर वाइज ही चलते हैं, मतलब ये हमारा फर्स्ट स्टेप है। अगर आपने ये ही नहीं कराया तो आप यहाँ तक पहुँच ही नहीं पाओगे। तो सबसे पहले हमें cbse में रीटोटलिंग करवानी है, ठीक है। जो रीवैल्यूएशन की विंडो है ना, वो जब हमारा रिजल्ट आता है तो उसी के चार पाँच दिन के अंदर अंदर ही ओपन हो जाती है। तो ये विंडो जब हमारी ओपन होगी तो वहाँ पर हम लोग रीटोटलिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले कि cbse से हम गुजारिश कर रहे हैं कि यहाँ पर मे बी कुछ टोटलिंग में मिस्टेक हो गई हो या फिर कोई भी ऐसा क्वेश्चन रह गया हो जिसके मार्क्स cbse ने कंसिडर नहीं करे या एडअप नहीं करे, सो रीटोटलिंग के लिए आप वापस से डाल सकते हो। यहाँ पर कई बार होता है कि स्टूडेंट्स के मार्क्स बढ़ जाते हैं, बट यहाँ पर मान लो आपके मार्क्स नहीं बढ़े, फिर हम क्या करें? फिर आप अपनी आंसर शीट को मंगवा सकते हो। ये है सेकंड स्टेप। आपने अपनी आंसर शीट मंगवा ली, आपने देखा और आपने देखा कि यहाँ पर ना मुझे मार्क्स नहीं मिले हैं, यहाँ पर मुझे मार्क्स मिलने चाहिए थे या ये क्वेश्चन सही है, यहाँ पर मार्क्स नहीं मिले। ये सब आप लोग चेक करोगे खुद से, अपने टीचर्स से भी चेक करवा सकते हो। उसके बाद आप क्या करोगे, आपने आंसर शीट मंगवा ली, पूरा आपने एनालाइज कर लिया, कहाँ कहाँ आप लोग को मार्क्स मिलने चाहिए थे, कहाँ पर नहीं मिले हैं, ये सब आप लोगों ने एनालाइज कर लिया। फिर थर्ड स्टेप है आपको रीवैल्यूएशन के लिए डाल देना है कि वापस से मेरी कॉपी को चेक करो क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी मिस्टेक्स हैं, मुझे बहुत जगह मार्क्स मिलने थे बट नहीं मिले हैं। तो ये तीन स्टेप है। आप लोग डायरेक्टली ये स्टेप पे नहीं पहुँच सकते हो, पहले आपको रीटोटलिंग करवानी पड़ेगी, फिर यहाँ पर आंसर शीट मंगवानी पड़ेगी, फिर जाके proper reevaluation of your answer sheet होगा। समझ में आ गया? तो ये हमारे पास तीन स्टेप होते हैं एंड ऑब्वियसली ये फ्री में नहीं होते हैं, यहाँ पर आपको अमाउंट पे करना पड़ता है, ठीक है। तो ये हो गया, ये हमने रीवैल्यूएशन की बात कर ली। उसके बाद एक होता है इम्प्रूवमेंट एग्जाम। अब ये इम्प्रूवमेंट एग्जाम क्या होता है, अगर मान लो मैं पास तो हो गई हूँ, 80 में से मेरे मार्क्स आए हैं 50, ठीक है, I am not at all satisfied, मैंने एक्सपेक्ट करा था कि मैं 75 प्लस स्कोर करूं, ठीक है, बट मेरे मार्क्स नहीं आ पाए, बहुत ही कम मार्क्स आए हैं, तो बच्चे इंप्रूवमेंट एग्जाम भी दे सकते हैं, बट ये सीधे अगले साल होता है, ठीक है। तो ये इंप्रूवमेंट का एग्जाम है, ये अगले साल आप लोग दे सकते हो जिन भी बच्चों को लगता है कि इस सब्जेक्ट में मेरे ज़्यादा मार्क्स आने चाहिए थे। वैसे मेरे हिसाब से इंप्रूवमेंट का कोई उतना ज़्यादा बेनिफिट होता नहीं है, आपको नेक्स्ट क्लास में फोकस करना चाहिए और ज़्यादा स्किल्स बिल्डअप करने में फोकस करना चाहिए और आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए कि आप वहाँ पर ज़्यादा स्कोर करो, वहाँ पर मेहनत करो, क्योंकि वो चीज़ आपको अल्टीमेटली लाइफ में बेनिफिट करेगी, ठीक है। बाकी completely it's up to you, अगर आप लोग को इंप्रूवमेंट एग्जाम ऐसा लगता है कि देना चाहिए सो डेफिनेटली आप लोग दे सकते हो, ठीक है।
तो सबसे पहले हम लोगों ने डिस्कस करा कि पासिंग मार्क्स क्या हैं, कौन बच्चे पास कंसिडर करे जाएंगे, कौन बच्चों को कंपार्टमेंट देनी पड़ेगी, ठीक है, किन किन बच्चों को कंपार्टमेंट देनी पड़ेगी, फिर कौन एग्जैक्टली FAIL कंसिडर करा जाएगा, फिर कंपार्टमेंट एग्जाम में हमें कितने मौके मिलते हैं, उसके बाद रीवैल्यूएशन अगर मुझे कराना है, मुझे लग रहा है कि मेरे मार्क्स कम है, तो आप कैसे अपने मार्क्स को बढ़वा सकते हो। और अगर यहाँ पर देखो ये तीनों चीज़ करके आपके मार्क्स नहीं बढ़े हैं, आप चाहते हो कि अब मैं ना रीअपियर करूं, वापस से एग्जाम दूं, तो आप इम्प्रूवमेंट एग्जाम भी दे सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस कर ली हैं। I hope ये सारी चीज़ें आप लोगों को क्लियर हो गई होंगी। फिर भी अगर कोई डाउट है so definitely you can leave your doubts in the comments below. So हम लोग मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। टिल then यार सभी लोग को all the best. I hope आप सभी लोग का रिजल्ट अच्छा जाए और ये FAIL वाली कंडीशन किसी के साथ भी ना हो। So all the very best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।